Hello my dear friends, welcome back to my channel tutor at your home. Friends, आज हमारे पास में है कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मल एप्लीकेशंस और ये जो एप्लीकेशंस हैं स्पेशली मैं लेकर आई हूँ क्लास टेंथ के लिए। देखिए, बहुत सी बार ऐसा होता है कि आ, कुछ बच्चे लेंदी एप्लीकेशंस लर्न नहीं कर पाते, तो यहाँ हम सीखेंगे कि कैसे इजी वे में और इजी सेंटेंसेस की हेल्प से हम छोटी एप्लीकेशंस लिखकर भी नंबर गेन कर सकते हैं। तो देख लेते हैं क्या एप्लीकेशंस है। ये सारी एप्लीकेशंस इंपॉर्टेंट है from the point of examination also. So पूरा वीडियो आप एंड तक देखिएगा, मैं आपको यहीं पर सारी एप्लीकेशन लर्न भी करवा दूंगी एंड मैं आपको ईजी वे बताऊंगी कैसे हम अच्छे मार्क्स भी यहाँ पर गेन कर सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपको ये दे रखा है कि आपको you are Manasvi Srivastava studying in government high school Chhindwara, Madhya Pradesh. Write an application to your principal for school leaving certificate. फिर यहाँ लिखा है transfercertificate, फिर एक और चीज़ लिखी है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपको इन तीनों में से, अगर इन तीनों में से कोई भी एक एप्लीकेशन वहाँ पर लिखने के लिए आ जाए, फॉर एग्जाम्पल आपको वहाँ पर लिखने के लिए आ जाए कि आप एप्लीकेशन स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट पे लिखो, ओके, और अगर ये आ जाए कि transfercertificate पे लिखो, और अगर ये शब्द आ जाए कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट पे लिखो, तो ये तीनों ही एप्लीकेशन में जो मैं आपको नीचे बताने वाली हूँ, अगर मैं आपने ये याद कर लिया ना तो आप तीनों में से कोई भी एप्लीकेशन लिख पाएंगे। बस जहाँ पर स्कूल लिविंग लिखा है उस जगह क्या कर दीजिएगा, transfercertificate. और अगर transfercertificate नहीं आई और कैरेक्टर सर्टिफिकेट आ गई तो जहाँ जहाँ स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या दूसरी चीज़ लिखी वहाँ पर क्या कर दीजिएगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट कर दीजिएगा। ओके, अब देखिए क्वेश्चन में आपको अगर ऐसा दिया है कि आप मनस्वी हो, आप रवि हो, आप ये स्कूल में पढ़ते हो, तो प्लीज़ आप वही एड्रेस यूज़ करेंगे जो क्वेश्चन में दिया है। ओके, इसके भी मार्क्स होते हैं। अगर नहीं दिया है वेरी गुड, इस कंडीशन में आप अपने स्कूल का नेम भी लिखेंगे तो भी चलेगा। ओके, इसलिए क्वेश्चन अच्छे से रीड करिएगा। तो यहाँ ऑलरेडी दिया हुआ था कि आप मनस्वी श्रीवास्तव हैं और गवर्नमेंट हाई स्कूल में पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आप क्या लिखते हैं, टू लिखते हैं, ओके, जिसको आप लिख रहे हैं। फिर आप यहाँ पर एक लाइन छोड़ेंगे, उसके बाद में आप कहाँ लिख रहे हो, मतलब जिसको भी आप लिख रहे हो, जिसको भी आप ये एप्लीकेशन एड्रेस कर रहे हो, उसका नाम आ जाएगा, मतलब उसकी पोस्ट का नाम आ जाएगा, पोस्ट का नाम आ जाएगा, ध्यान रखिएगा, है ना। पोस्ट मतलब जिस पोस्ट पर वो हैं, जैसे स्कूल के में लिख रहे हैं तो वहाँ पर प्रिंसिपल होता है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया द प्रिंसिपल। ओके, ध्यान रखिएगा जब भी हम किसी पोस्ट का नाम लेते हैं उसके आगे द लगाते हैं। जैसे क्लास टीचर लिखेंगे तो द लिखेंगे, प्राइम मिनिस्टर भी लिखेंगे तो उसके आगे क्या लिखेंगे, द लिखेंगे, कलेक्टर लिखेंगे तो द लिखेंगे। ओके, तो पोस्ट के आगे हमेशा क्या लगाया जाता है, द। तो कहाँ का प्रिंसिपल है, government high school Chhindwara M P। तो इस तरह से आपको तीन लाइन में, तीन अलग-अलग लाइन में आपको उस प्रिंसिपल का क्या कर देना है, एड्रेस लिख देना है, ठीक है ना। एक लाइन में तो हमने लिख दिया जिसको लिख रहे हैं, दूसरी लाइन में स्कूल का नाम लिख दिया, तीसरी लाइन में जिस जगह ये स्कूल है वो लिख देंगे। फिर आती है आपकी डेट। देखिए डेट का फॉर्मेट मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि इस तरह से ही लिखिएगा, ओके। एक पैटर्न फॉलो करिए हमेशा, तो हमेशा से याद रहेगा। आप डेट लिख दो, फिर मंथ का नाम लिख दो, ठीक है, फिर कॉमा ज़रूर लगाइएगा, फिर ईयर लिख दो, ओके। अब डेट भी हो गई, डेट के बाद क्या आता है, डेट के बाद आता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब जहां आप ये मेंशन करने वाले हैं कि ये एप्लीकेशन किस पर्पस से, किस वजह से लिखी जा रही है। यहीं से रीड करके लोगों को और जो भी है आपका टीचर है, आपका प्रिंसिपल है, उसको आइडिया लग जाएगा कि नीचे आपने क्या लिखा होगा, यहाँ से क्लियर हो जाएगा उसको टॉपिक, ठीक है। अब देखिए आपने यहाँ लिखा application for school leaving certificate. अच्छा, यहाँ पर अगर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट नहीं आती और आ जाती transfercertificate की एप्लीकेशन लिखो transfercertificate के लिए, है ना, तो आप क्या करते, ये जो मैंने आपको ये ग्रीन बना के दिया है ना, इस जगह क्या लिख देना, transfercertificate लिख देना, अगर transfercertificate किया जाए तो। और अगर कैरेक्टर किया जाए तो, तो इसी प्लेस पे क्या लिख देना, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लिख देना, ठीक है। ये याद रखिएगा इतना सा फ्रेज कि यहाँ पर चेंज हो जाएगा अगर transfercertificate आ गया या कैरेक्टर सर्टिफिकेट आ गया, बाकी सब सेम रहेगा। फिर हम ग्रीट करेंगे, यहाँ पर सैल्यूटेशन लगाएंगे। सैल्यूटेशन में यहाँ पर हम बोलेंगे रिस्पेक्टेड सर या रिस्पेक्टेड मैम। सर हैं तो सर लिखेंगे, अगर मैम है आपकी प्रिंसिपल तो आप मैम भी लिख सकते हो। मैम लिखने का तरीका ये होता है, मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे इवन टीचर्स भी इस तरह से मैम लिख देते हैं, दिस इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग, इस तरह से नहीं लिखा जाता, ओके। सो मैम कैसे लिखा जाएगा, आप लिखेंगे M then A then comma then A and M, इस तरह से मैम लिखा जाता है। तो डू दी करेक्शन अगर आप अभी भी ये वाला मीम मैम करते हैं तो, ओके, तो ये अब नहीं करें, this is the right one. फिर आप यहाँ पर सबसे पहले बता दीजिए कि आप कौन है, आप बता दीजिए I am student of class tenth, मैं एक विद्यार्थी हूँ क्लास दसवीं का, है ना। फिर बता दीजिए कि I have to leave the school, क्योंकि आप स्कूल लीव कर रहे हैं। स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट मतलब स्कूल से जाना, स्कूल छोड़कर अब आप जाना चाहते हैं, ओके। फिर आपने नेक्स्ट लाइन में क्या लिख दिया, I have to leave the school. अब स्कूल जा रहे हैं तो कोई रीज़न होगा, ड्यू टू सम रीज़न आपने दे दिया कि कुछ रीज़न है मेरे और मैं स्कूल छोड़ रहा हूँ। और स्कूल छोड़ोगे तो क्या नहीं कर पाओगे, पढ़ाई कंटिन्यू नहीं कर पाओगे। तो दूसरी सेंटेंस क्या लिख दी, I can not continue my study here. Here मतलब यहाँ आपके स्कूल में। तो नेक्स्ट सेंटेंस क्या आ जाएगा, I can not continue my study here. फिर आप उनसे मांग रहे हैं कि इसलिए मुझे क्या दे दो, I need my school leaving certificate, मुझे क्या दे दो, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट दे दो। ये पैराग्राफ लिखने के बाद एक लाइन छोड़िए, छोड़िएगा और ये लिख दे, लिख दीजिएगा, so I request you to issue my school leaving certificate. So I request you to issue my school leaving certificate. ये सब क्वेश्चन में दिया होगा आपको, ये जो ग्रीन ग्रीन जो दिख रहा है ना, ये क्वेश्चन में दिया होगा। अब अगर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट नहीं आई तो एप्लीकेशन यही रहेगी, इस जगह क्या हो जाएगा, transfercertificate, है ना। अगर transfercertificate की आ गई तो ये भी क्वेश्चन में दिया रहेगा। तो जहाँ पर भी ग्रीन ग्रीन दे रखा है इस जगह आप क्या लिख दीजिएगा, transfercertificate लिख दीजिएगा। और अगर transfercertificate नहीं आई और कैरेक्टर सर्टिफिकेट आई तो यहाँ ही पर क्या लिख देंगे हम, कैरेक्टर सर्टिफिकेट। क्या लिख देंगे, कैरेक्टर सर्टिफिकेट। ओके, ये क्वेश्चन में दिया रहेगा। तो कितना आसान है ना, आपने एप्लीकेशन तो एक ही याद करी, लेकिन इन, इस प्लेस पे हम transfercertificate भी लिख सकते हैं और कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी लिख सकते हैं। ओके, फिर ये सारी बातें आपने जब कर ली तो आप अपना नीचे एंड अप करेंगे, हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज इसको कहते हैं। तो यहाँ आप कैसे लिखेंगे, योर्स ऑबीडियंटली। अब देखिए अगर ऑबीडियंटली की स्पेलिंग आपको याद नहीं रहती है तो आप योर स्टूडेंट भी लिख सकते हैं, ठीक है। और देखिए योर में योर्स जब आप लिखें ना तो ये, ये कॉमा नहीं लगाना है। This is old fashion English, now we do not use it, अब हम इसको यूज नहीं करते हैं। तो हम योर्स अगर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ये वाला योर्स आएगा, ठीक है ना, ठीक है। या आप योर स्टूडेंट भी लिख सकते हैं। तो अगर आपको ऑबीडियंटली की स्पेलिंग याद हो जाती तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होती तो आप योर स्टूडेंट करके भी। अब हम यहाँ लिखेंगे अपना नाम जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ था, मनस्वी श्रीवास्तव, क्लास टेंथ ए। ये करके आपको एप्लीकेशन क्या कर देना है, ख़त्म कर देना है। तो थी ना कितनी स्मॉल छोटी सी एप्लीकेशन, तो ये आप आराम से इजीली याद कर सकते हैं। एक ही एप्लीकेशन में तीन एप्लीकेशन दे रखी है। चलिए एक क्वेश्चन तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मुझे लगता है आ सकता है, पूछा जा सकता है, वो ये है कि बुक बैंक से आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आपके स्कूल में बुक बैंक है और आपको क्या मिल जाए, बुक मिल जाए वहाँ से पढ़ने के लिए, है ना। तो देखिए ये क्वेश्चन हमको क्या बोल रहा है, यू आर यशस्वी श्रीवास्तव, आप यशस्वी श्रीवास्तव हो यहाँ पर, studying in government C M Rise school Guradia M P, write an application to your principal for issuing books from book bank. तो, अ, यहाँ पर आप प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख रहे हैं एंड आप उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आपके स्कूल में जो बुक बैंक बना रखा है आपने, है ना, वहाँ से आपको क्या दे दे, किताबें दे दे, ताकि उन किताबों की मदद से आप क्या कर सकें, म-, अ, पढ़ सकें। तो देखिए थोड़ी इन्फॉर्मेशन तो हमको क्वेश्चन में दे रखी है। कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन कि आप क्या हैं, यशस्वी हैं, कहाँ पढ़ते हैं, ये सी एम राइज स्कूल गुरा, अ, गुराई, गुरैया, गुरैया है ये, गुरैया, ओके।
So write an application to your principal for issuing book. तो फॉर्मेट वही रहेगा, सबसे पहले आप टू लिख देंगे, फिर क्योंकि हम प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो द प्रिंसिपल, फिर उसके नीचे जस्ट नीचे आपके स्कूल का नाम आ जाएगा, आपका स्कूल कहाँ पर है वो प्लेस का नाम आ जाएगा, फिर हम एक लाइन छोड़ के फिर से डेट लिख देंगे, फिर हम लिखेंगे सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा, अब हमारा एप्लीकेशन फॉर क्या हो जाएगा, issuing book from book bank. और ये issuing book from books from book bank हमने कहाँ से लिखा, हमको क्वेश्चन में तो दिया था, ये रहा, है ना, ये रहा issuing book from book bank. तो ये चीज़ आपको पढ़नी है कि क्या रीज़न से हमको एप्लीकेशन लिखने के लिए दी गई है, क्या रीज़न है एप्लीकेशन लिखने का, यहाँ से मिल जाएगा। फिर आपने सॉरी फिर आपने लिखा रिस्पेक्टेड सर, रिस्पेक्टेड मैम, जो भी आपको सही लगे। फिर से देखिए लाइन मैंने कॉमन इसलिए लिख करी है ताकि एक ही बार आप याद करें और आपको बार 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 अलग अलग तरीके से नहीं, अलग अलग सेंटेंसेस मैंने अवॉइड करे हैं यूज़ करना। एक जैसा पैटर्न इसलिए लिखा है मैंने ताकि आपको याद करने में प्रॉब्लम ना हो। पहले आप बता दीजिए I am student of class tenth, फिर आप बता दीजिए my father is a farmer, मेरे पिताजी जो हैं वो किसान हैं, and he is unable to purchase books for me, वो मेरे लिए किताबें नहीं खरीद सकते, तो he is unable to purchase books for me. I want to study for good result, और मैं अच्छे रिजल्ट के लिए पढ़ना चाहता हूँ, बस। फिर आपने एंड कर दिया। So I request you to issue me books from book bank. देखिए छोटे छोटे सेंटेंसेस से आपका ये एप्लीकेशन बन जाएगा, इसमें ज़्यादा सेंटेंस नहीं है, हार्डली फाइव टू सिक्स सेंटेंसेस हैं। ये इतने छोटे हैं कि आप आराम से, मुझे नहीं लगता कोई टेंथ का बच्चा इतने छोटे से सेंटेंसेस को भी याद नहीं कर पाएगा, है ना। फिर वही नीचे आ जाएगा योर्स ओबीडियंटली या योर स्टूडेंट, जो आप लिखना चाहें। क्योंकि क्वेश्चन में दिया था यशस्वी हैं आप, तो आपने लिख दिया Yashasvi Srivastava class tenth A. So I hope आपको ये बुक बैंक वाली बिल्कुल पढ़ के जाइएगा। मुझे हाई एक्सपेक्टेशन लग रहे हैं कि ये एप्लीकेशन अब की बार आ सकती है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे बोल रहा है you are Purvi studying in Saraswati Shishu Mandir Bankhedi MP, write an application to your principal for fullfeeconcession. Okay, तो यहाँ पर भी आपको एक सिचुएशन दे रखी है कि आप पूर्वी हैं, आप सरस्वती शिशु मंदिर में पढ़ रही हैं और आपको एप्लीकेशन लिखनी है। फुल फी कंसेशन का मतलब होता है आपकी फ़ीस क्या कर दे, आपका जो प्रिंसिपल है वो माफ़ कर दे, है ना। तो इस चीज़ के लिए अगेन आपको फॉर्मेट वही फॉलो करना है, टू द प्रिंसिपल, अगेन आपको यही लिखना पड़ेगा, प्रिंसिपल के बाद में स्कूल का नाम, बानखेड़ी मध्य प्रदेश, ये प्लेस का नाम है, है ना, एक गांव है उसका नाम है। तो आपको कुछ ऐसे ही नेम देखने को मिलेंगे क्योंकि बहुत अलग-अलग तरीके के नेम होते हैं गांव के। तो उसके बाद हम लिखते हैं डेट, ठीक है, इस फॉर्मेट में जो भी मंथ चल रहा है, ये मैंने इलेवन फरवरी को जनरेट किया था तो मैंने इसलिए ये लिख रखा है, लेकिन आप उसी दिन की तारीख लिखिएगा जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो, ओके। फिर आपने सब्जेक्ट लिख दिया application for full fee concession, for full fee concession. तो देखिए ये तो जो है यहाँ पर स्पेलिंग वगैरह ये सब चीज़ें क्वेश्चन में दे रखी हैं, आपको टेंशन नहीं लेना है। देखो यहाँ दिया है फुल फी कंसेशन, तो ये नहीं सोचना है कि कहाँ से लिखे हैं क्या लिखे ये फॉर के बाद जो होगा ना वो आप एप्लीकेशन के एप्ली मतलब सब्जेक्ट में एप्लीकेशन के बाद में एप्लीकेशन फॉर करके फुल फी कंसेशन लिख सकते हैं, दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर ही। देन अकॉर्डिंग टू फॉर्मेट आप क्या लिखेंगे, सैल्यूटेशन, जिसके अंदर क्या आता है, रिस्पेक्टेड सर या मैम आता है। फिर वापस से आपने लिखा I am student of class tenth. देखिए आप समझ रहे हैं ना मेरा सारा पैटर्न, मतलब यहाँ पर मैंने हर एक एप्लीकेशन को I am student of class tenth से स्टार्ट किया है। My father is a farmer, देखो इसके अंदर मैंने फार्मर बताया था और बुक बैंक में भी फार्मर बताया था। ये एक सिचुएशन बता दिया आपने उनको कि भाई मेरे घर की स्थिति ये है, हमारे घर में इतने हैं अर्निंग वाले, मतलब इतना फाइनेंशियली हम इतने साउंड नहीं हैं, तो इसलिए आप क्यों मांगेगा कोई मदद ना, तभी ना जब वो फाइनेंशियली इतना स्ट्रांग नहीं होगा तब। फिर वापस से आपने लिख दिया ही इज़ अनेबल. अनेबल का मतलब होता है असक्षम। अब ये काय में असक्षम है, टू पे। देखो बुक बैंक में किस चीज़ को लेके अनेबल थे, to purchase the book, okay. यहाँ पर किस चीज़ में अनेबल है, to pay my fees. Pay मतलब देना, क्या नहीं दे सकते, फीस नहीं दे सकते। और आप क्या करना चाहते हैं, अपनी स्टडी कंटिन्यू करना चाहते हैं, I want to continue my study. So आपने यहाँ पर so I request you to grant me full fee concession, इसलिए आप मेरी पूरी फीस को क्या कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए, ओके। फिर आपने एंड अप कर दिया योर्स ओबीडियंटली या योर स्टूडेंट करके। अगर क्वेश्चन में नेम दे रखा है तो आप वही नेम लिख दीजिएगा, अदरवाइज आप यहाँ पर रोल नंबर भी लिख सकते हैं या एक्स वाई जेड भी लिख सकते हैं अगर नहीं दिया है तो, ओके। फिर क्लास का नेम आप लिख के, सेक्शन लिख के इसको एंड अप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है एप्लीकेशन के लिए। यहाँ पर आपको दिया है कि भाई हम बीमार अगर हो गए, थ्री डे सिक लीव अगर हमसे लिखने के लिए बोल दी, देखो सिक वर्ड भी आ सकता है या इल भी आ सकता है, दोनों का मतलब बीमार होना ही होता है। क्वेश्चन लिखा है कि you are Pallavi studying in government high school Hoshangabad MP, write an application to your principal for three days sick या इल। ये शब्द आ जाए तो घबराना नहीं, ये बीमारी के लिए ही है, है ना। फॉर्मेट तो अब आपको याद हो ही गया होगा। सबसे पहले क्या लिखेंगे, टू, फिर आएगा द प्रिंसिपल, ठीक है, फिर नेक्स्ट लाइन में स्कूल का नाम, फिर थर्ड लाइन में प्लेस का नाम, ओके। फिर आ जाएगी हमारी डेट, जिस भी दिन आप लिख रहे होंगे, फिर आ जाएगा आपका सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में एप्लीकेशन फॉर करके जिस चीज़ के लिए भी आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं उसका नाम लिख देना। यहाँ पर सिक लीव है तो हमने सिक लीव लिख दी, ओके। फिर आ जाएगा रिस्पेक्टेड सर या मैम, जो भी आप लिखना चाहें।
I am student of class tenth, I am unable. Unable का मतलब होता है असक्षम होना किसी चीज़ को करने में, है ना। ये वर्ड हमने तीन बार लिख दिया अभी ऊपर भी हमने क्या लिखा है, I am unable to come to school, मैं स्कूल आने में असक्षम हूँ। क्यों, ये बताना पड़ेगा, ड्यू टू फीवर, क्योंकि मुझे फीवर है तो ड्यू टू फीवर लिखना पड़ेगा आपको। I want three days leave, इसलिए मुझे कितने दिन की छुट्टी चाहिए, तीन दिन की छुट्टी चाहिए। So I request you to grant me three days leave. So I request you, I request you, हर एप्लीकेशन में ये चीज़ चल रही है। आपने थ्री डेज़ की यहाँ पर उनसे क्या मांग ली, लीव मांग ली और एप्लीकेशन को एंड कर दिया। और लास्ट में हमारा कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, जिससे ये पता चले कि लिखने वाला कौन है। तो यहाँ पर आपने लिखा योर्स ओबीडियंटली, देन अगर ये नहीं लिखना है तो ये भी लिख सकते हैं your student Pallavi class tenth A. So ये थी मेरी तरफ से आपको चार एप्लीकेशन, जिसके अंदर मैंने एक एप्लीकेशन आपको ऐसी बताई जिसके अंदर आप तीनों एप्लीकेशन लिख पाएंगे। जैसे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट वाली जो हमने लिखी है अभी जो पढ़ी है, उसी में transfercertificate भी छुपी है, उसी के अंदर कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी छुपी है। तो ये ना सोचिएगा कि अरे मैम ने transfercertificate नहीं लिखवाया, अरे मैम ने, अ, कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं लिखाया, अब मैं क्या करूं। भाई हमने स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट याद रखी है ना, तो कुछ नहीं करना है। जहाँ स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लिखोगे वहाँ क्या लिख देना, transfercertificate, अगर transfercertificate किया है तो। और अगर कैरेक्टर की आ गई तो कैरेक्टर लिख देना। कहाँ लिखोगे, इन ग्रीन वाली प्लेसेस पे। ओके, भूलिएगा मत, अच्छे से याद करके जाना। चार नंबर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में। Okay, thank you so much, good luck for your exam and channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि आपका फ्रेंड भी फोर मार्क्स गेन कर सके। Bye bye and take care.